हdd हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग गुड मार्निंग ये मैं फेस का नॉर्मल बेक्ष कर रही हूं एलो वीरा बेक्ष है इनके फेस पर क्वेग बहुत बाल थे तो इनोंने बोला कि मेरा बेक्ष कर दो तो मैं नॉर्मल बेक्ष ही कर रही हूं क्योंकि कटोडी बेक्स का तो आप लोग को कितने बार विडियो डाला था यह नहीं डाला था मैं बोली कि आप नर्मल ही करा लो थोरा जल्दी वाजी भी था उनको तो यह कि थोरा जल्दी हो जाता है मैं यह नॉर्मल बेक्स कर रही हूँ आप देख सकते हैं कितना क्लीन हो रहा पहले तो आप पूरा फेस पे पॉडर लगा ले अच्छे से पॉडर लगा के उनको मिला दे पॉडर को उसके बाद आप गुनगुना बेक्स लगाए बिल्कुल गुनगुना गरम नहीं होनी चाह चाले पड़ सकते हैं जल सकते हैं आप नोज पे आँखों के आइड साइड पे भी लगाए क्योंकि जिसके बाल होते हैं चाहिए इससे क्या डेटी स्कीन भी निकल जाता है तो मैं जैसे आखों के पस लगाना है तो उनको बोलो कि आख आखे खोल के रख नहीं तो क्या पल के ऊपर हो जाए इनके क्या आँखों के आसपास भी बहुत बाल थे तो इसलिए ऐसा करके लगाए नहीं तो क्या आँखों के पलके निकल जाएंगे इनका मैंने थ्रेडिंग भी डाला था आप लोग देखे ही हैं तो इनका थ्रेडिंग भी बहुत अच्छा मोटा था बहु कि शरीर पे थोड़ा इधर उधर भी करो तो चलता है लेकि फेस पे बहुत बचकी करना पड़ता है कि कस्टमर को दाने न निकले रेड न पड़े धीरे अराम से ठंडा वेक्स लगाना है तो आप ऐसे देखके आप सीखो और आप घर में भी कर सकते हैं एक दुसरे के हल्प से आप मेरा वीडियो देखके कमेंट में बताओ कि हां मेरा काम आपको कैसा लगता है कि बीच में क्या मैं थोड़ा बोल के डाल नहीं पा रही थी तब यह थोड़ा खराब हो गई थी इसलिए आप लोगों को पास वीडियो नहीं जा रहा था बोलने वाला तो अभी क्या तीज का भीर भी चल रहा था तो फिर उसमें हम ब्यस्त है अब थोड़ा सा कम हुआ है तो आप डाल रहा है इधर का लगबग हो गया है वेक्स तो अपर लिप पे भी लगाएंगे चेन पे भी लगाएंगे सारे बाल अच्छे से ध्यान से करेंगे एक बर फ कर सकते हैं आप लास्ट तक वीडियो देखें तो आपको दीखेगा लास्ट में देखना कितना क्लीन हुआ है इनका चहरा और देखके बताएं कि हाँ आपको कैसा लगा और प्लीज आप लोग लाइक कमेंट किया करें पूरा वीडियो देखें बाय कर दो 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 कर झाल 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 झाल